Hello doston, Gizmo Times Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है चेतन। ये है एक क्विक अनबॉक्सिंग और एक फुल रिव्यू redmi के सोनिक बेस वायरलेस ईयरफोन्स का। redmi जो Xiaomi का एक नया सब ब्रांड है, नया नहीं मतलब <laughs> पहले से नाम तो काफ़ी पुराना है, बट अब ये redmi नाम का अलग ब्रांड की तरफ से आते हैं ये सारे प्रोडक्ट्स। तो redmi का जो ये सोनिक बेस वायरलेस ईयरफोन्स है ये डेवलप होता है Xiaomi के ही मी नेकबैंड ईयरफोन से। वहाँ से दो तीन डेवलपमेंट्स मतलब चेंजेस लाए हैं कंपनी ने। और यहाँ पर आपको आगे दिख रहा है कि मेन फीचर्स क्या है। बारह घंटे तक का प्लेबैक टाइम है अगर आप इसको चला रहे हैं अस्सी परसेंट वॉल्यूम में, ये कंपनी की तरफ से क्लेम है। उसके अलावा environmental noise cancellation dual mic के साथ आता है तो वहाँ पर नॉइस कैंसिलेशन में हेल्प करेगा, ये बता रही है कंपनी। और उसके साथ साथ I P X four splash and sweat proof. तो ये है इसके मेजर फीचर्स। मगर सिर्फ यही नहीं है, अगर हम इसके बाकी फीचर्स की भी बात कर लेंगे तो मैं बताऊंगा कि क्या क्या इसमें रहेगा। और यहाँ पर प्राइस वैसे तो कट कर दिया क्योंकि हमें ईयरफोन्स आए हैं लॉन्च से थोड़े दिन पहले ही, मगर वैसे तो प्राइस दिख रहा है मुझे फिफ्टीन नाइन्टी नाइन का, तो ये हो सकता है पंद्रह सौ रुपये के आसपास इसका प्राइस रेंज। और इसके अब मेजर फीचर्स की अगर बात करें तो ये है यह जो redmi के सोनिक बेस वायरलेस ईयरफोन्स है और इसका वेट रहेगा इक्कीस ग्राम के आसपास, twenty one point two grams इसका वेट है। ये आता है nine point two M M drivers के साथ और ये आता है ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो टेक्नोलॉजी के साथ। और कोडेक्स के सपोर्ट की बात करें, एस बी सी ही मिलेगा, कोई ज़्यादा दूसरे कोडेक्स यहाँ पर सपोर्टेड नहीं रहेगा। तो स्टैंडर्ड बेसिक जो आपको कोडेक मिल रहा है वही रहेगा साउंड आउटपुट के लिए। तो आप ऑडियो क्वालिटी में ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें तो अच्छा रहेगा। मतलब इतना भी ख़राब क्वालिटी कुछ नहीं है, बट मैं ऐसे बोल रहा हूँ कि कोडेक अगर आपको एल डैक या उससे बेटर कोई कोडेक्स अगर सपोर्टेड रहते हैं तो आपको ऑडियो क्वालिटी में भी वो डिफरेंस पता चलता, बट यहाँ पर नहीं, सिर्फ एस बी सी मिल रहा है। यहाँ पर अब स्टार्ट करते हैं, पहले इसके कंफर्ट और डिज़ाइन की बात कर लें अगर, तो ये ट्वेंटी वन पॉइंट टू वेट जो इसका ग्राम्स का वेट है वो एक अच्छी बात है, क्योंकि ये जो इसका बैंड और बैटरी सब मिला के ये इतना हैवी है नहीं, और जब इतनी फ्लेक्सिबिलिटी के साथ आता है ये जो नेक बैंड है वो आप इजीली हर जगह पॉकेट में भी रख सकते हो जब आप ट्रैवल कर रहे हो, या नहीं तो जब ये नेक के ऊपर भी रहेगा ये कहीं आपको फोर्स नहीं करता। मैंने अभी तक तो इसको तकरीबन पाँच से छः दिन के लिए यूज़ किया है इस नेक बैंड को, और कभी भी ये जो एरिया है ये मुझे कभी भी ऐसे नहीं लगा कि अनकंफर्टेबल हो या कहीं भी मुझे ज़्यादा प्रेशर दे रहा हूँ नेक के अराउंड है। जब भी आप इसको पहन के रखते हो ज़्यादा देर तक तो यूजुअली नेक बैंड्स में ये होता है, जब मोटे नेक बैंड्स होते हैं उससे लगता भी है हमें कि यस अनकंफर्टेबल थोड़ा लग रहा है, थोड़ी देर के बाद आप उसको निकाल के साइड में रख देंगे। यहाँ पर वो केस नहीं है। और यहाँ जो इंडिकेटर्स है इसके लेफ्ट एंड राइट इंडिकेटर्स वो यहाँ पर आपको मिल रहे हैं नेक बैंड के एरिया में, और ईयरफोन्स पर नहीं मिलेंगे। तो ये इसके इंडिकेटर्स रहेंगे और राइट, और उसके साथ ये रहेंगे इसके तीन बटन, तीन मतलब एक बड़ा बटन है दो के लिए और एक सिंगल बटन है। ये इसका मल्टी फंक्शन बटन है। तो मल्टी फंक्शन बटन में आप बहुत चीज़ें कर सकते हैं। एक तो start stop, play pause, switch between devices. अब ये सबसे बड़ा यहाँ पर फीचर रहेगा। स्विच बिटवीन डिवाइसेस का मतलब है यहाँ पर मल्टी पॉइंट कनेक्शन और ड्यूअल पेयरिंग का फीचर भी मिल रहा है आपको।
redmi के सोनिक बेस वायरलेस ईयरफोन्स में। तो दो चीज़ें हैं, सोनिक बेस यहाँ पर बेस लेवल्स बढ़ाए हैं कंपनी ने, जो अपने मी नेक बैंड थे उससे बेटर किया है। और ये जो ड्यूअल यहाँ पर मल्टी पॉइंट कनेक्शन का फीचर है वो बहुत बढ़िया है। मतलब ये ऐसे यूज़र्स के लिए जिनके जिनके पास मल्टीपल डिवाइसेस है, सिर्फ फ़ोन नहीं, अगर आपके आपके पास फ़ोन और लैपटॉप दोनों है और दोनों में आप अलग अलग चीज़ें कर रहे हैं, मतलब लैपटॉप में आप गाने सुन रहे हो और फ़ोन को साइड में रखा है और जब भी कॉल्स आते हैं आप स्विच करके यूज़ करना चाहते हो, तो यूजुअली क्या होता है जब आप ईयरफोन्स यूज़ कर रहे हो तो ऐसे लगता ऐसे होता है कि आपको या तो एक में ही ईयरफोन्स और एक में स्पीकर्स में सुनना पड़ता है, बट यहाँ पर ऐसे नहीं है। अगर आप गाने सुन रहे हैं Redmi Sonic Bass bass wireless earphones में लैपटॉप से और कॉल आ गया आपके स्मार्टफोन में, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। वहाँ पर आप कॉल रिसीव कीजिए, यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली स्विच होके उस कॉल की ऑडियो को आपको यहाँ पर देगा। तो that is the best thing, मतलब मेरे लिए सबसे बेस्ट फीचर ये रहा। काफ़ी ईयरफोन्स में ये फीचर मिसिंग होता है। ऐसे होता है कि यस ड्यूअल पेयरिंग हो जाएगा, काफ़ी ईयरफोन्स में ड्यूअल पेयरिंग हो जाता है, बट वो एक्टिव कनेक्शन नहीं रहता। ऐसे रहता है कि मल्टीपल डिवाइसेस के साथ वो ईयरफोन्स पेयर होके रखते हैं, बट वो एक ही साथ कनेक्टेड नहीं रहते। यहाँ पर दो डिवाइसेस का एक ही साथ कनेक्टेड रहेगा, वो भी एक्टिव कनेक्शन। तो मल्टी पॉइंट कनेक्शन एक बहुत बढ़िया फीचर है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो ये आता है माइक्रो यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ, तो इसके चार्जिंग के लिए माइक्रो यूएसबी ही आपको पॉसिबल रहेगा और केबल आपको बॉक्स के अंदर नहीं मिल रहा तो अलग से केबल लेना पड़ेगा। और चार्जिंग के लिए इसको तकरीबन दो घंटे लगते हैं फुल चार्ज होने के लिए, ज़ीरो टू हंड्रेड। और यहाँ पर अगर हम इसके माइक्रोफोन और बाकी चीज़ों की बात कर ले तो एक माइक्रोफोन तो इस तरफ दिया गया है, दूसरा माइक्रोफोन यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर के साथ मिल रहा है। तो ये दोनों मिलाकर आपको एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन, मतलब इतना भी बढ़िया नॉइस कैंसिलेशन नहीं है, बट थोड़ा सा तो पता चलता है। मैंने एक्चुअली अपने ही मतलब फैमिली मेम्बर्स के साथ अलग रूम्स में कॉल में बात करके ट्राई किया कि जब हम जैसे टैप में वाटर फ्लो हो रहा है फॉर एग्जांपल, या कोई पीछे से व्हीकल जा रही है, तो हम ट्राई करते हैं ये देखने के लिए कि कितना यहाँ पर नॉइस कैंसिल हो रहा है। वो वाला थोड़ा कैंसिलेशन था, बहुत ज़्यादा नहीं, बट फिर भी यस इट वॉज यूजफुल, थोड़ा कम से कम कैंसिलेशन आपको ईजिली पता चल रहा था। यहाँ पर ये जो ईयरबड्स है, अब इसकी बात करूँ मैं अगर डिज़ाइन में ही, तो यहाँ ये एरिया जो है वो ग्लॉसी है, यहाँ पर ये मैट फिनिश है और ये मैग्नेटिक ईयर ईयरबड्स है, बट ये कोई सेंस नहीं बनता मैग्नेटिक वैसे, मतलब ठीक है, अच्छा है कि ये एक ही साथ रहेंगे, बट या थोड़े ईयरफोन्स है जैसे वन प्लस का जो बड्स थे, जो वन प्लस वायरलेस जी, तो उसमें यह था कि आप इसको अगर डिस्कनेक्ट यहाँ पर दोनों को अलग करोगे तो वो स्टार्ट कर देता है ईयरफोन्स को और वो पेयरिंग के लिए रेडी करता है। वहाँ यहाँ पर वो फीचर नहीं मिल रहा आपको। और थोड़ा सा मुझे यहाँ पर ये थोड़ा चीपिश लगा, अगर हम ईयरबड्स एरिया की बात कर लें, ये जो सिलेंडर एरिया है सारा थोड़ा चीप लगा इन लुक्स, अदरवाइज मतलब ठीक ठाक है। और एक बात इसके ईयर टिप्स की ये है कि कंपनी ने बोला ये ear tips anti wax silicone tips है। एंटी वैक्स का मतलब ये होता है कि आपके ईयर के अंदर जो ईयर वैक्स प्रोड्यूस होता है उसकी वजह से बहुत लोगों ने, कंपनी ने कहा है कि बहुत लोगों को ये दिक्कत होती है कि वो सर्विस सेंटर जाके बोलते हैं कि हमारा कोई एक में, दोनों में से कोई एक ईयरबड में साउंड क्वालिटी इतनी ज़्यादा नहीं आ रही, मतलब आउटपुट ज़्यादा नहीं है। उसका एक रीज़न ये होता है कि ये जो होल्स होते हैं उसके अंदर जाके वैक्स बैठ जाता है और उसकी वजह से साउंड आउटपुट ज़्यादा नहीं आता। तो यहाँ पर ये एंटी वैक्स का है कंपनी ने इसको, तो शायद ये भी होगा कि यस वैक्स जो प्रोड्यूस होता है ईयर्स के अंदर वो इसके अंदर नहीं जाएगा और वो आपको ऑडियो लेवल्स को कम नहीं करेगा किसी भी ईयरबड में, दोनों में सेम ही रहेगा मोस्टली हर बार। अब नेक्स्ट हम अगर इसकी बात कर ले बैटरी लाइफ की, मैंने जितना यूज़ किया इसको फुली ड्रेन किया है, मतलब मैं जब यूज़ कर रहा था इसको कंटिन्यूस यूज़ नहीं कर पाया, बट मैंने एक बार चार्ज करने के बाद हर बार जब भी इसको यूज़ करता था फॉर वन आवर, दो घंटे हो गए, साथ में उसको मैं लिख के रखता था कि इतनी देर के लिए यूज़ किया कंप्लीट। और मैं हर बार एक ही ऑडियो लेवल में गाने नहीं सुनता, तो वो भी एक थोड़ा सा फैक्टर अलग होता है, क्योंकि कंपनी ने कहा कि जब हम 80% वॉल्यूम पर इसको चलाते हैं तो इसमें बैटरी लाइफ कुछ 12 घंटे की मिलेगी। मुझे 12 घंटे से ज़्यादा मिल गई एक्चुअली बैटरी लाइफ, दो साइकिल्स में हर बार 12 घंटे से ज़्यादा थी और एक एक बार मैं इसको call volume complete sound volume को कम करता था, ऑडियो वॉल्यूम को, और थोड़ी बार ज़्यादा भी करता था, तो वो रैंडम था, बट 12 घंटे से ज़्यादा मुझे यहाँ पर बैटरी लाइफ तो मिल गई थी। अब I P X four splash proof है, तो ये आप वैसे अगर आप बारिश में भी जा रहे हो और यूज़ कर रहे हो तो इसमें ज़्यादा डैमेज होने के चांसेस नहीं रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पर आप वॉइस असिस्टेंट को एक्टिव कर सकते हैं। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन के साथ या एप्पल के साथ भी इसको यूज़ कर रहे हैं तो सिरी या नहीं तो गूगल असिस्टेंट को आप एक्टिवेट कर सकते हैं इसी मल्टी पॉइंट बटन के साथ। ये बटन बहुत यूजफुल है। अगर आप दो बार इस बटन को, मल्टी फंक्शन बटन को प्रेस करेंगे तो वो गूगल असिस्टेंट या सिरी को एक्टिवेट करेगा, और इसको अगर आप प्रेस करके होल्ड करेंगे 1.5 सेकंड्स के लिए तो ये दो डिवाइसेस के बीच में स्विच कर देगा। अगर आपको चाहेंगे तो ये volume up volume down button है और इसमें आप सिर्फ वॉल्यूम को ही कंट्रोल कर पाएंगे। और अब फाइनल चीज़ इसके साउंड क्वालिटी की, मैंने अभी तक गाने सुने हैं, मेरे पास एक यूजुअली लिस्ट बनी रहती है कि थोड़े गाने with a very balanced sound, थोड़े गाने विद हाई बेस। तो क्योंकि ये Redmi SonicBass में कंपनी ने कहा है कि one of the important features ये है कि इसका बेस हमने बढ़ाया, बूस्ट किया है, इसका जो 9.2 mm डायनामिक ड्राइवर है उसके साथ। तो मैंने ट्राई किए गाने जैसे थोड़े बॉलीवुड ट्रैक्स, बॉलीवुड मतलब हिंदी ट्रैक्स थे फ्रॉम कॉम्पोजर्स लाइक बादशाह, जो ज़्यादा इसमें बेस को बढ़ा के आउटपुट देते हैं। न्यूक्लिया के थोड़े सॉन्ग्स हो गए, वो भी ट्राई किया था। और इंग्लिश सॉन्ग्स में हमने ट्राई किए थे इमेजिन ड्रैगन्स के सॉन्ग्स थे जैसे बिलीवर हो गया। तो बेस में मैं ये कह सकता हूँ कि bass was decent enough, not so good, क्योंकि थम्पिंग बेस नहीं था कि ऐसे लगे कि यस इफेक्ट दे रहा है बेस का जो वहाँ पर थंप होता है और आपको पता चलता है कि ये बीट्स प्रॉपर आ रहे हैं, वो नहीं था, क्योंकि थोड़ा सा हस्कीनेस फीलिंग आ रहा था मुझे। बट अदरवाइज बैलेंसिंग बहुत बढ़िया था, जो हाईज एंड मिड्स का जो यहाँ पर इवन लो फ्रीक्वेंसीज में भी इसका जो बैलेंस है बहुत बढ़िया बैलेंस था। तो ये एक बात है कि यहाँ पर मुझे बेस हैवी नहीं थे इतने, ठीक है, कंपनी ने कहा कि बेस हैवी है। अब मैं इसको क्यों बेस हैवी नहीं लगा बताऊंगा, ये रहा इसका रीज़न। ये रहा पूरा एक बंडल मैंने अपने ईयरफोन्स का मंगाया था अभी recently. These are the options जो मैं ट्राई कर रहा हूँ अभी। Boat Rockerz 355, Boult Audio Curve Pro, उसके अलावा बोट रॉकर्स 255 प्रो, उसके अलावा यहाँ पर हो गया नॉइस ट्यून एक्टिव, हाँ, और यहाँ पर बोट रॉकर्स 255। उसके साथ साथ ये तो ये अलग ही लेवल है, मतलब ये है भी टू थाउजेंड रुपीज़ का, मगर ओप्पो एनको एम थर्टी वन अभी तक का मेरा फेवरेट ऑप्शन था उस प्राइस रेंज में। तो ये सारे के साथ मैं ऑलमोस्ट सेम टाइम पे कंपेयर कर रहा था जब इसके बेस लेवल्स को हम यहाँ पर ट्राई कर रहे थे, तो मुझे इसलिए इसका बेस इतना परफेक्ट नहीं लगा, but it was good enough. तो सबसे बेस्ट कॉम्पिटिटर्स इसके रहेंगे मेरे लिए बोल्ट ऑडियो का जो एक हो गया यहाँ पर ये वाला बोल्ट ऑडियो कर्व प्रो, ये एक था, उसके साथ साथ बोट रॉकर्स 255 एंड उसके अलावा नॉइस ट्यून एक्टिव। ये तीन ऑप्शंस के साथ मैं इसको अलग से कंपेयर करके आपको बताऊंगा कि कौन सा बेस्ट ऑप्शन है। बट अदरवाइज मैं कहूँगा कॉल क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो मैंने कहा था कि इसके बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी लगी मुझे, और बेस हैवी इतना नहीं है बट फिर भी it's a very balanced bass output जो आपको यहाँ पर Redmi Sonic Bass wireless earphones में मिल रहा है। और जैसे मैंने पहले कहा था इसका बेस्ट फीचर था dual pairing and multi point connectivity, तो वो एक बहुत बढ़िया बात है इस Redmi Sonic Bass wireless earphones की। तो इस वीडियो में इतना ही, ये था क्विक अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग में तो वैसे कुछ दिखाने का था नहीं, यही चीज़ें आपको मिलती है। ईयर ईयरफोन्स के साथ साथ एक यूज़र मैनुअल मिल जाती है जहाँ पर आपको पूरा का पूरा सेटिंग्स के बारे में और बटन्स के बारे में दिखेगा। एंड ये extra pair of two pairs of ear tips आपके ईयर के साइज़ के हिसाब से आप चेंज कर सकते हो उसको। तो इस वीडियो में इतना ही, ये था एक full review Redmi Sonic Bass wireless earphones का। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।